ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के अंतर्गत केंद्रीय प्रवृत्ति की माप से समांतर माध्य Mean, मध्यका Median, बहुलक Mode और परास या विस्तार Range की गणना प्रक्रिया को हम सरल उदाहरण के सहायता से समझने का प्रयास करेंगे। तो केंद्रीय प्रवृत्ति की माप के अंतर्गत निम्न संख्याओं के आधार पर हम समांतर माध्य, मध्यिका, बहुलक और विस्तार की गणना करेंगे। तो हमारे पास आप स्क्रीन में देख रहे हैं, हमारे पास नौ संख्याएँ हैं। तो इन संख्याओं के आधार पर हम अब इनकी गणना करते हैं। समांतर माध्य ज्ञात करने का तरीका। तो हम सबसे पहले समांतर माध्य की परिभाषा देखते हैं। तो समांतर माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति का सबसे सरल और लोकप्रिय माप है। साधारण शब्दों में समंक माला के पदों के जोड़ में उनकी संख्या का भाग देने से जो मूल्य प्राप्त होता है उसे हम समांतर माध्य कहते हैं। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। तो निम्न संख्या से हम समांतर माध्य की गणना करेंगे। तो हमारे पास ये संख्या दे रखी है यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो समांतर माध्य का जो सूत्र है हमारा वो x बराबर सिग्मा x बटे n। सिग्मा x को हम समंक माला के पदों का जोड़ कहेंगे, n को पदों की कुल संख्या कहेंगे और x को समांतर माध्य कहेंगे। अब इस सूत्र के अनुसार हम समांतर माध्य की गणना करते हैं। तो x बराबर हमने सभी समंक माला के जितने पद हैं उन सबको हमने यहाँ पर जोड़ लिया है और जो पदों की संख्या है वो हमारे पास है नौ। तो जब हमने संख्याओं को जोड़ा तो हमारे पास जो संख्या आई वो आई 135 और पदों का कुल योग आया हमारे पास नौ। तो इस प्रकार समांतर माध्य हमारा आया पंद्रह। तो आपने देखा कि समांतर माध्य इस विधि के माध्यम से जब हम गणना करते हैं तो बहुत ही सरल है। इसके बाद आता है मध्य का ज्ञात करने का तरीका। तो इसकी हम पहले परिभाषा देख लेते हैं। मध्य का आरोही या अवरोही क्रम में समंक माला के विभिन्न पदों के मध्य का मूल्य होती है और समंक माला को इस प्रकार बांटती है कि उसके एक ओर के सब पद उससे कम मूल्य के और दूसरी ओर के सब पद उससे अधिक मूल्य के होते हैं। इसको हम उदाहरण से समझ सकते हैं। हमने वही उदाहरण लिया है, वही संख्या ली है।
इसके आधार पर हम मध्यिका निकालेंगे। तो सबसे पहले मध्यिका निकालने के लिए हमें पदों को आरोही क्रम में रखना होगा। तो आप देख रहे हैं कि जो ये संख्या थी हमने इसको आरोही क्रम में रखा, तो छोटी संख्या से धीरे धीरे बड़ी संख्या की ओर हमने इन संख्याओं को रखा है। इसके बाद हम मध्यिका का सूत्र का प्रयोग करेंगे, size of N plus one बटे दो। तो यहाँ पर m का मतलब हो गया मध्य का मूल्य और n का मतलब हो गया पदों की संख्या। अब इस सूत्र के अनुसार हम इसकी गणना करते हैं। तो आपने देखा कि n हमारा 9 है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास जितनी संख्या है वो 9 है प्लस एक बटे दो, तो ये आया हमारा दस बटे दो। तो 10 को हम 2 से भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो आएगी 5। तो हमारा जो क्रम है वो आ जाएगा 5। तो m size of fifth item is equal to fourteen. तो हमारा जो पांचवा आइटम है यहाँ से हम गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच, तो मध्य का हमारी 14 आएगी। तो इसको हम ऐसे लिखेंगे मध्य का 14। अब देखो परिभाषा के अनुसार जो मध्य का बीच की संख्या होती है और इससे जो पहले की संख्या होगी उसका मूल्य इससे कम होगा और इसके बाद की जितनी भी संख्या होंगी उसका मूल्य मध्यिका से अधिक होगा, जैसे यहाँ पे आपको परिभाषा में बताया गया था। तो मध्यिका निकालने का ये सबसे आसान तरीका है। अब बहुलक, बहुलक ज्ञात करने का तरीका, तो परिभाषा के अनुसार समंक माला में जो पद सबसे अधिक बार आता है अथवा जिसकी आवृत्ति अधिक होती है वही बहुलक कहलाता है। इसको भी एक उदाहरण से हम समझ सकते हैं। तो उदाहरण में फिर हमने वही संख्या रखी है सारी, और इसका जो सूत्र है इसको हम यहाँ से प्रदर्शित करें z बराबर बहुलक। तो z हमारा बहुलक को प्रदर्शित करता है। तो उपयुक्त संख्याओं में तेरह संख्या सबसे अधिक बार प्रयुक्त हुई है, अतः यही संख्या बहुलक होगी। तो z हमारा क्या आएगा, थर्टीन आएगा, तेरह आएगा, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए तेरह संख्या एक बार, दो, तीन और चार, तो हमारी जो तेरह संख्या है चार बार आई है। तो परिभाषा के अनुसार जो समंक माला में जो पद सबसे अधिक बार आता है वही बहुलक कहलाता है। इसके बाद जो हमारी है अगला माध्य वो है परास, जिसको हम विस्तार भी बोलते हैं। तो इसको निकालने का तरीका है, पहले हम इसकी परिभाषा जानते हैं। तो परिभाषा किसी भी समंक माला के सबसे बड़े और सबसे छोटे मूल्य के अंतर को विस्तार या परास कहते हैं। इस श्रेणी में अधिकतम तथा न्यूनतम मूल्य को ज्ञात किया जाता है। तो उदाहरण से हम इसको समझ सकते हैं।
आर को हम परास या विस्तार कहेंगे। तो उपयुक्त संख्या में अधिकतम मूल्य अधिकतम मूल्य हमारा कितना है? 21। यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे अधिकतम मूल्य 21 है और न्यूनतम मूल्य हमारा है 13, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये 13 है। तो इसका जो सूत्र है आर बराबर एल माइनस एस, एल का मतलब हो गया लार्ज, एस का मतलब हो गया स्मॉल। तो आर बराबर लार्ज हमारी संख्या 21 है और स्मॉल हमारी 13 है, तो 21 को हम 13 से माइनस करेंगे तो हमारा जो संख्या है वो 8 आएगा और यही परास या विस्तार संख्या कहलाएगा। तो इस प्रकार आपने देखा समांतर माध्य, मध्यिका, बहुलक और विस्तार को ज्ञात करने का ये हमारा सरल तरीका है।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।